क्या वीर सावरकर ने अंग्रेजों से माफी मांगी थी? क्या उन्हें अंग्रेजों से पेंशिन मिल दी थी? चलिए ऐसे ही कुछ सबालों के जवाब ढूढने की कोशिश करते हैं नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं गो नारद विक्रम संपत जोकी एक इतिहासकार और लेखक हैं उन्होंने अपनी किताब इकोज फ्रॉम फॉर्गटन पास्ट में सावरकर पर बहुती तथ्यात्मक और एतिहासिक दस्ताविजों के साथ उनके वारे में लिखा है वा लिखते हैं ये बहुत बड़ा भ्रम फैलाया जाता है कि उन्होंने मर्शी पिटीशन फाइल कर माफी मागी थी ये कोई मर्शी पिटीशन नहीं थी ये सिर्फ एक पिटीशन थी जिस तरह हर राजबंदी को एक वकील करके अपना केस फाइल करने की चूट होती है उसी तरह सारे राजबंदीयों को पिटीशन देने की भी चूट दी गई थी वह एक पकील थे उन्हें पता था कि जिल से चूटने के लिए कानून का किस तरह से इस्तमाल कर सकते हैं जब उनको 50 साल का आजीवन काराबास सुना दिया गया था तब वो 28 साल के थे अगर वे जिन्दा वहां से लोटते तो 78 साल के हो जाते और देश की आजादी की लड़ाई में यथा उचित अपना योगदान नहीं दे पाते उनकी मनशा थी कि किसी तरह से जिल से छूट कर देश के लिए कुछ किया जाए 1920 में उनके छोटे भाई नाराइन ने महलमा गांदी से बात की और कहा कि आप पैरवी कीजिए किसी भी तरह वे छूट जाए गांदी जी ने खुद कहा था कि आप बोलो सावरकर को कि वो एक पिटीशन अंग्रीज सरकार को भेजें और मैं उनकी सिफारिस करूँगा गांदी जी ने लिखा था कि सावरकर मेरे साथ सांती के रास्ते पर चलकर काम करेंगे तो इनको आप रहा कर दीजिए ऐसे में पिटीशन की एक लाइन को लेकर उसे तोड़ मरोड कर पेश किया जाता है सावरकर को अंग्रीजों से पैंसिन क्यों मिलती थी इस परवा लिखते हैं जील से रहा होने के बाद सावरकर को रतनागिरी में ही रहने को कहा गया था अंग्रेज उन पर नज़र रखते थे उनकी सारी डिग्रियां और समपत्ती जब्त कर ली गई थी ऐसे राजबंदियों को जिन्हें कंडिशनल रिलीज मिलती थी उन सभी को पैंसिन दी जाती थी उस समय अंग्रेजों का ये कहना था कि हम आपको काम करने की चूट नहीं देंगे आपकी देखवाल हम करेंगे गुजारे के लिए उन्हें पैंशिन दी जाती थी इस तरह की एक तत्थियावी है कि गांधी नहरू और सावर करने इंग्लेंड से ही वेरिष्टर की डिग्री ली थी उस समय बिटिस सरकार का एक नियम था नियम ये था कि बकालत करने के लिए एक शपत पत्र देना होता था जिसमें बिटिस सरकार के खिलाफ ना जानकर उनके पृति बफादा रहने का बचन देना होता था यह बचन पत्र नहरू और गांधी ने दिया था वीर सावरकर ने नहीं दिया था सुतंत्रा संग्राम सेनानियों में गांधी नेरू से भी ज़्यादा कठोर सजाएं वीर सावरकर को दी गई थी छुद्र राजनीती के चलते कुछ लोग उने कम आकने की एतिहा से गलती करते हैं वीर सावरकर वीर ही रहेंगे और हमारा मार्क दर्शन करते रहेंगे ये खबर आपके लिए लिखी है मनोज कौशल ने वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें ऐसी ही और खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल कौनारत बनाए हर दिन बहतर